किम जीसु जिन्हें आमतोर पर जिसु के नाम से जाना जाता है का जन्म तीन जन्वरी 1995 को दक्षिन कोरिया में हुआ था। उन्होंने एक गाय का और अभिनेत्री दोनों के रूप में उतक्रिष्ट प्रदर्शन करते हुए एक बहुमुखी कलाकार के रूप में मनोरंजन उद्योग में एक महत्वपूर्ण छाप छोड़ी है। जिसु अत्यधिक प्रशंसित दक्षिन कोरियाई लड़की समूह ब्लैक पिंक के सदस्य के रूप में प्रमुखता से उभी जिसका गठन अगस्ट 2016 में YG Entertainment द्वारा किया गया था। अपनी संगीत गतिविधियों के अलावा जिसु ने अभिनय में भी कदम रखा और छोटे और बड़े दोनों स्क्रीनों पर अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन किया। उन्होंने 2015 श्रिंखला दप्रड्यूसर्स में एक कैमियो भूमिका के साथ अभिनय की शुरुवात की। हाला कि यह JTBC श्रिंखला स्नोड्रॉप 2021 से 22 में उनकी भूमिका थी जिसने उन्हें वास्तव में उद्व्योग में एक अगरणी महिला के रूप में स्थापित किया। स्नोड्रॉप में उनके उत्कृष्ट प्रदर्शन ने उन्हें 2022 सियोल इंटरनाशनल ड्रामा अवोर्ड्स में प्रतिष्ठित सर्वश्रिष्ट अभिनेत्री का पुरस्कार दिलाया, जो उनकी अभिनयक शमता और उनकी कला के प्रती समर्पन का प्रमान है। संगीत की दुनिया में जिस्सू की यात्रा में एक उलेखनिय मोड आया जब उन्होंने अपने एकल करियर की शुरुवात की। मार्च दो हजार तेईस उनके संगीत प्रयासों में एक महत्वपूर्ण मील का पक्थर साबित हुआ जब उन्होंने मीक शीर्षक से अपना पहला एकल एल्बम जारी किया। एल्बम ने संगीत चार्ट पर असाधारन प्रभाव डाला और सरकल एल्बम चार्ट पर नंबर एक पर शुरुवात की। अपनी रिलीज के केवल दो दिनों के भीतर मीक ने 1.03 मिलियन प्रतिया बेची। जिसने दक्षिन कोरिया में एक महिला एकल कलाकार द्वारा अब तक के सबसे अधिक बिकने वाले एल्बम के रूप में एक नया रिकॉर्ड स्थापित किया। इस उपलबधी ने न केवल एक पावर हाउस एकल कलाकार के रूप में जिसू की स्थिती को मजबूत किया, बल्कि उसके समर्पित प्रशंसक आधार के अटूट समर्थन को भी प्रदर्शित किया। उनके एकल प्रथम एल्बम फ्लावर के मुख्य एकल ने जिसू को और अधिक सुर्खियों में ला दिया। इस गाने ने बिलबोर्ड ग्लोबल 200 चार्ट और सरकल डिजिटल चार्ट पर दूसरे स्थान पर पहुँचकर उलेखनिय सफलता हासिल की। इसके अतिरिक्त फ्लावर ने कैनेडियन हॉट एक सौ एंजेड सींगल्स चार्ट और युके सींगल्स चार्ट सहित विभिन अंतरराष्ट्रिये चार्ट पर एक कोरियाई महिला एकल कलाकार द्वारा उच्छतम चार्टिंग गीत बनकर इतिहास रच दिया। इस उपलब्धी ने न केवल जिसू की वैश्विक अपील को उजागर किया बलकि संगीत उद्योग में एक अग्रणी के रूप में उसकी स्थिती को भी मजबूत किया। जिसू की संगीत प्रतिभा ने उसकी करिश्माई मंच उपस्थिती के साथ मिलकर दुनिया भर के दर्शकों को मंत्रमुग्ध कर दिया। उनके एकल पदारपण ने न केवल उनकी असाधारन गायन ख्षमताओं को प्रदर्शित किया, बलकि श्रोताओं के साथ गहरे स्थर पर जुडने की उनकी ख्षमता को भी प्रदर्शित किया। प्रशंसकों और आलोचकों ने समान रूप से उनके भावनात्मक प्रदर्शन की प्रशंसा की, उनके संगीत में डाली गई इमानदारी और जुनून की सराहना की अपनी कलात्मक उपलब्धियों के अलावा, जिसू का प्रभाव मनोरंजन उद्योग की सीमाओं से परेभी फैला वह कई महत्वाकांख्शी कलाकारों के लिए प्रेणा बन गई और उन्हें अटूट द्रिड संकल्प और समर्पन के साथ अपने सपनों को आगे बढ़ाने के लिए प्रोच साहित किया उनकी सफलता की कहानी प्रतिभा, कड़ी महंत और द्रिडता की शक्ती के प्रमान के रूप में काम करती है जिससे कलाकारों की नई पीधी को उतकृष्टता के लिए प्रयास करने की प्रेणा मिलती है जैसे जैसे जिससु एक कलाकार के रूप में विक्सित होती गई, वैश्विक संगीत परिद्रिश्य पर उसका प्रभाव बढ़ता गया उनके एकल पदारपण ने न केवल उनके करियर में एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर साबित किया बलकि दक्षिन कोरियाई संगीत के इतिहास पर भी एक अमिट छाप छोड़ी अपनी उलेखनी उपलब्धियों के साथ, जिसु एक रोल मॉडल के रूप में उभी जिसने दुनिया भर के प्रशन्सकों को प्रेरित किया और उद्योग के सबसे प्रतिभाशाली और प्रभावशाली कलाकारों में से एक के रूप में अपनी विरासत को मजबूत किया संक्षेप में किम जीसु जिन्हें व्यापक रूप से जिसु के नाम से जाना जाता है ने ब्लैक पिंक के सदस्य एक प्रशंसित अभिनेत्री और एक अग्रणी एकल कलाकार के रूप में दक्षिन कोरियाई मनोरंजन उद्योग पर एक अमिट प्रभाव डाला है अपनी असाधारन प्रतिभा समर्पन और द्रिड़ता के माध्यम से उन्होंने उलेखनिय सफलता हासिल की है प्रशंसा अर्जित की है रिकॉर्ड तोड़े हैं और दुनिया भर में अंगिनत लोगों को प्रेरित किया है जैसे जैसे वह अपनी यात्रा जारी रखती है एक बहुमुखी कलाकार और प्रेना की किरन के रूप में जिसू की विरासत अग्वितिय बनी हुई है जो प्रशंसकों के दिलों और संगीत इतिहास के इतिहास पर एक स्थाई छाप छोड़ रही है